Mahatma Gandhi was born on 2nd October 1869 at Porbandar in Gujarat to Putli Bhai and Karamchand Gandhi. Mahatma Gandhi Janmogohan kore छिलें 2nd October 1869 Gujarat एर Porbandar, Putli Bhai छिलें तर Ma, Karamchand Gandhi छिलें तर Baba. He studied law in London, छे लंडने पराशना कोरे छिलो आइन निये, and became a successful lawyer in South Africa. परवत्ती काले छे एक जोन आइन जी भी छिलो सफल अथर चूराय South Africa ते. It was here that he witnessed and suffered discrimination. शे उखाने बोईश्यम, बार्नो बोईश्यम एक जन शाखिये छिलो एबं भुक्त भुगियो छिलें. In 1915, गांधी एराइब इन इंडिया, 1915 ए गांधी इंडिया ते से छिलें, प्रम साउथ आफरिका, साउथ आफरिका थेके. Through his policies of Shattagraho and non-violence, he led इंडिया to independence. से तर Shattagraho निती एबं अहिंशा के निये भारत के आजादी देबे. In 1919, गांधी rebelled against a government policy which gave Britishers the power to put anyone in jail. 1919 ए गांधी British government एर भिरुद्धे आंदोलन कोरे छिलो, करों British आर्र जे काउकेई जेले पूर्बे without एनी कोनो पर्मिशन छारा. गांधी जी एई नितीर विरुद्धे सारा भारो जूरे आंदोलन कोरे छिलो, एमोन की ताके गेप्तार करा होय छिलो. In 1920-1922, गांधी जी launched the non-cooperation movement and campaign for the boycott of British services. Schools, courts and goods. आंदोलन एमोन पोचार छिलो, बिटिस देर शेबर वियुद्धे, बिटिस देर स्कूल ले ना जावा, बिटिस कोटे मने आईनी आदलते ना जावा, बिटिस गूट्स मने बिटिस देर दुबबादी व्याभान ना करा. इट प्रोम्टेड इंडियन स्कूल, नेटिव कोट्स and the spinning of खादी. तरा चालू कोल्लो भारोतियो स्कूल, भारोतियो आईन आदलत एबंग चार काय तोईडिकरा कापोर. In 1930, गांधी launched the civil disobedience. 1930 ते गांधी जी शुरू करे छिलेन आईन अमन्नो अंदोलन. On 12 March 1930, he started the historic डांडी मार्च to break the salt law. 12 March 1930, ते गांधी जी शुरू करे छिलेन ओतिहाशिक डांडी पदोजात्रा जेटा किना छिलो लबन आईन भांगो करा. This law forced people to buy salt from the government which sold at its high prices. एई लवनु जाई जनोगन के बाद्धु करा होये छिलो, बिटीज गर्मेंटे तोईरी करा लबन किन्ते जेटा किने छिलो अनेक बेशी दाम. Since salt is a basic need, laws like this affected every Indian. एई लवन स्ववारी नित्त पोये जुनिय छिलो, एई आईनेर माध्धो में पोतिती भारतबाशित पक्खे कश्टकर होये दारी छिलो. By the end of this movement, national unity had strength. एई अन्दोलनी शेशे जातियोत बादी अन्दोलन आरोशोक्तिशाली होये छिलो. In 1942, Indian National Congress under Gandhi launched the Quit India Movement. 1942, Indian National Congress गांधी शुरुकुरे छिलो भारोश्चारो अन्दोलन. And on 15 August 1947, India achieved freedom. 15 August 1947 ए इंडिया साधीन होये छिलो. Unfortunately, दुर्भाग्यो क्रमे, on 30 January 1948, Mahatma Gandhi was shot dead. 30 January 1948 ए Mahatma Gandhi के गुली करे होपता करे. Born on November 14, 1889, in Allahabad, Jahalal Nehru was one of the principal leaders of India's independence movement in 1930s and 40s. 14 November 1889 ए इंडिया इंडियान्स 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 मुव्मेंट भार्ते साधीन अता अन्दोलन. In the year 1930s and 40s, he was the first Prime Minister of Independent India from 1947 to 1964. Unichilen Protham Pradhan Mantri Shathin Bharathira 1947 to 1964. He completed his studies in England, Yahalala Nahru, तर पराशना90 ऐ शेश्कुर ने इंग्लांडे and came back to India to practice law in 1912. 1912, जोलल नेरू भारोपे पिरे एलेंट उकालिति करा जुन्नु 1912 ए, in 1929, हुआज अपोईंटेट अस प्रेसिदेंट अब दी कॉंग्रेस पार्टी, ताके निर्बाची तो करा हुए चिलो स्वाप्रति हिसबे कॉंग्रेस पार्टीर, अस दे प्राइम मिनिस्टर, नेरू एनकेरेस्ट इंडस्ट्रियल ग्रोथ, साइन्टिटिक डिस्कावरी, एन्टेक्नोलोजिकल डेबलप्मेंट, पोधन मिन्ती हिसबे, नेरू उसाहो दिये चिलो सिल्पो के आरो बिद्धी करा जुन्नु, जैगानिक अबेशकार के आरो बिद्धी करा जुन्नु, पोजिक्तिक अथो उन्नुतियो देखिये चिलो, therefore he is also known as the architect of the modern India, परभुत्ति कले ताके भारोत्तेर, आधुनिक भारोत्तेर रूपोकार हिशेबे जाना जाए